आज के इस वीडियो में हम जीएस के कुछ क्वेश्चन आंसर लेकर आए हैं जो आपके RRB NTPC और ग्रुप डी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। तो आइए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में संविधान के पहले संशोधन में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? ऑप्शन है आठवीं, नौवीं, पांचवी, चौथी। इसका सही उत्तर है नौवीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे हिमोड कहते हैं? ऑप्शन है हवा से फूका हुआ द्रव, हिम नदी द्वारा जमा किया गया द्रव, नदियों द्वारा क्षय हुआ द्रव्य, लहरों द्वारा क्षय हुआ द्रव्य। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, हिम नदी द्वारा जमा किया गया द्रव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय में नियुक्ति के लिए एक भारतीय नागरिक का उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कम से कम कितने साल काम करना जरूरी है? यह प्रश्न आरआरबी ग्रुप डी 2015 कलकत्ता बोर्ड में पूछा जा चुका है। ऑप्शन है चार साल, पाँच साल, सात साल, दस साल। इसका सही उत्तर है सात साल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस घास को हाथी घास कहा जाता है? यह प्रश्न आरआरबी ग्रुप डी 2015 कलकत्ता बोर्ड में पूछा जा चुका है। ऑप्शन है प्रेरी, स्टेपी, सवाना, लैनोज। इसका सही उत्तर है स्टेपी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही समय को दिखाने के लिए आधुनिक घड़ियों में इससे बने संतोलक चक्र डाले जाते हैं। ये प्रश्न आरआरबी ग्रुप डी 2015 कलकत्ता बोर्ड में पूछा जा चुका है। ऑप्शन है इस्पात, प्लेटिनम, इनवर, टंगस्टन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, इनवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवर्त सारणी में क्लोरीन और ब्रोमीन को एक ही समूह में रखा जाता है क्योंकि? ऑप्शन है दोनों गैस हैं, दोनों वर्णमय हैं, उनके बाह्यतम कवच में दोनों में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, दोनों ऑक्सीकरण करने वाले कारक हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, उनके बाह्यतम कवच में दोनों में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध के मानव रूप की सबसे प्राचीन प्रतिमाएं किस कला शैली से संबंधित है? ऑप्शन है गंधार, मथुरा, पाल, गुप्त। इसका सही उत्तर है option B Mathura. Next question है, दादाजी कोंडदेव थे। यह प्रश्न आरआरबी ग्रुप डी 2015 कोलकाता बोर्ड में पूछा जा चुका है। ऑप्शन है शिवाजी के पिता, शिवाजी के मामा, शिवाजी के गुरु, पूना के पेशवा। इसका सही उत्तर ऑप्शन सी शिवाजी के गुरु।
आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.